कैरिबियन समुद्र के नीले आगोश में बसा हुआ, एंग्विला, एक छोटा सा खूबसूरत द्वीब, उन यात्रियों को बुलाता है, जो एक शान्त और सुन्दर जगह जाना चाहते हैं। एंग्विला, एक अविस्मर्णिय यात्रा का वादा करता है। यहां के समुद्र तटों की सफेद रेत और नीले पानी की चमक आपको एक स्वर्गिय अनुभव का एहसास कराती है। और ताजगी से भर देती हैं। भीड भाड से दूर, एंग्विला उन लोगों के लिए एक शरण स्थली प्रदान करता है, जो सुकून और तरोताजा करने की चाहत रखते हैं। यहां की शान्ती और एकांत आपको अपने आप से जुड़ने का मौका देती है, जहां आप अपने विचारों में खो सकते हैं और जीवन की भाग दौर से दूर हो सकते हैं। इसकी बेदाग, सुन्दर्ता, समरिध इतिहास और जीवन्त संस्कृती सामंजस्य पूर्ण रूप से मिलकर एक ऐसा अनुभव बनाते हैं, जो मनोरम और समरिध दोनों हैं। एंग्विला के एतिहासिक स्थल और सांस्कृतिक उत्सव आपको यहां की धरोहर और परमपराओं से रूबरू कराते हैं। चाहे आप रेतीले तटों पर धूप सेंखते हुए आलसी दिन बिताना चाहते हों, या समुद्र की लहरों की आवाज सुनते हुए आराम करना चाहते हों, एंग्विला में हर किसी के लिए कुछ न कुछ है। एक अनोखा अनुभव प्रदान करते हैं, जहां आप प्रकृती की गोध में सुकून पा सकते हैं। पैरों के बीच नरम, रेती ली रेत। यह एक ऐसा अनुभव है जो आपको शान्ती और सुकून से भर देगा। यह आपके लिए एंग्विला है। कैरिबियन के दिल में स्वर्ग का एक टुकडा, यहां की प्राकृतिक सुन्दर्ता और शान्त बातावरन आपको मंत्र मुग्ध कर देंगे। जैसे ही मैंने इस छोटे से द्वीब पर कदम रखा, मेरे उपर एक अजीब सी शान्त इछा गई। यह जगह अपने आप में एक अलग ही दुनिया है। हवा में नमक और समुद्र की गंध महसूस हो रही थी और हलकी हवा में हसी की आवाज भूंज रही थी। यह सब कुछ इतना जादवी था। मेरे आते ही मुझे पता था कि अंगिला वास्तव में कुछ खास होने वाला है। यहां की हर चीज में एक अलग ही आकरशन है। मेरे साथ जुड़ें क्योंकि हम छिपे हुए रतने का पता लगाते हैं। जीवन्त संस्कृति में डूब जाते हैं और ऐसी यादें बनाते हैं जो जीवन भर रहेंगी। यहां की संस्कृति, यहां के लोग और यहां की हर एक चीज आपको एक नई द्रिष्टी से जीवन को देखने का मौका देगी। एंगिला की इस यात्रा का हमारा पहला पड़ाव हमें रेंडेवू बे ले जाता है। जो स्वर्ग का दो मील लंबा हिस्सा है जहां कैरिबियन सागर का फिरोजी पानी बेदाग सफेद रेत को धीरे से सहलाता है। यह जगह न केवल अपनी प्राकृतिक सुन्दर्ता के लिए प्रसिद्ध है बलकि यहां की शान्ती और सुकून भी इसे एक आदर्ष गंतव्य बनाते हैं। कलपना कीजिए कि आप अपने पैर की उंगलियों को नरम महीन रेत में डुबो रहे हैं और हर कदम के साथ आपको एक नई ताजगी का एहसास हो रहा है। गर्म सूरज आपकी तवचा को चूम रहा है जैसे ही आप अंतहीन क्षितिज को निहारते हैं। यहां की धूप न केवल आपके शरीर को गर्माहट देती है बलकि आपके मन को भी एक अद्भुत शान्ती का अनुभव कराती है। यह है रेंडेवू बे एक ऐसी जगह जहां समय थमसा जाता है। यहां की शान्ती और प्राकृतिक सुन्दर्ता आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाती है। यहां आप तैराकी और धूप सेखने से लेकर समुद्र की लहरों के साथ खेलते हुए कया किंग और पैडल बोर्डिंग तक असंख्य गतिविधियों में अपने दिन बिता सकते हैं। हर गतिविधिया आपको यहां की प्राकृतिक सुन्दर्ता के और करीब ले जाती है। शोल बे इस्ट जाते हैं, जिसे अकसर दुनिया के सबसे खूब सूरत समुद्र तटों में से एक माना जाता है। पाउडर जैसी सफेद रेत के अर्धचंदर की कलपना कीजिए, जो इतनी नरम है कि आपके पैरों के नीचे रेशम की तरह महसूस होती है, कैरिबियन सागर के क्रिस्टल क्लियर पानी से सराबोर। ये है शोल बे इस्ट, जहां सूरज, रेत और समुद्र एक साथ मिलकर एक अध्भुत नजारा पेश करते हैं। जैसे ही आप किनारे पर टहलते हैं, लहरों की कोमल लय एक सुखदायक संगीत प्रदान करती है, जो आपको आराम करने और अपने परिवेश की शान्ती को अपनाने के लिए आमंत्रित करती है। स्नौर्कलर और गोताफोर समुद्री जीवन से भरपूर जीवन्त प्रवाल भित्तियों से मंत्र मुक्त हो जाएंगे, जबकि रोमांच चाहने वाले विंड्सर्फिंग या काइट सर्फिंग में हाथ आजमा सकते हैं। धूप से सराबोर तटों को पीछे छोड़ते हुए हम अंतरदेशिये यात्रा करते हैं आइलेंड हार्बर, एक आकरशक मचली पकड़ने वाला गांप जो एंगिला के दिल और आत्मा की एक जलक पेश करता है। घर की कहानियां साजह करने के लिए उत्सुक हैं। स्थानिय रेस्तरा में जाना न भूलें और दिन की ताजा मचली का स्वाद चखें, जो समुद्र से ताजा और स्वाद से भरपूर हो। अंगिला की यात्रा इसके मनोरम व्यंजनों का आनंद लिए बिना पूरी नहीं होती है। कैरिबियन स्वादों, ताजा समुद्री भोजन और विदेशी मसालों के मेल की कलपना कीजिए, जो हर निवाले के साथ आपकी स्वाद कलिकाओं को त्रिप्त करते हैं। अंगिला का पाक ग्रिह द्रिश्य, स्थानिय और अंतरराष्ट्रिय प्रभावों का एक आनंद मैं मिश्रण हैं, जो हर स्वाद के लिए एक गैस्ट्रोनॉमिक साहसिक कार्य प्रदान करता है। समुद्र तट के किनारे के जोपडियों से लेकर, अब तक के सबसे ताजा जींगा मचली परोसने वाले अपस्केल रेस्तरां तक, क्लासिक कैरिबियन व्यंजनों की अभिनव व्याख्याएं पेश करते हुए, एंगिला में हर इच्छा को पूरा करने के लिए कुछ न कु अनुभाग साथ, एंगिला के समरिध इतिहास और संस्कृति की खोज, अपनी प्राकृतिक सुन्दर्ता से परे, एंगिला एक समरिध इतिहास और जीवन्त संस्कृति समेटे हुए है, जिसे खोजा जाना बाकी है, द्वीब के पहले निवासियों की कहानियों को फुस प्राचीन अमेरिंडियन कलाकृतियों की कलपना कीजिए, आपनिवेशिक युग के बागान एक बीते युग की एक जलक पेश करते हैं, और जीवन्त त्योहार द्वीब की अनूठी विरासत का जश्न मनाते हैं, एंगिला के अतीत में तल्लीन करने के लिए हेरिटेज कले अनुभाग आठ एंगिलान आतित्य की गर्म जोशी एंगिला के सबसे प्रिय पहलूँ में से एक अपने लोगों की गर्म जोशी और आतित्य है कल्पना कीजिए कि आप जहां भी जाते हैं, एक दोस्ताना मुस्कान के साथ आपका स्वागत किया जाता है अजनभी दोस्त बन जाते हैं और समुदाय की भावना जो स्वागत करने वाली और दिल को छू लेने वाली दोनों है अंगिलान को अपने द्वीब के घर पर गर्व है और वे हमेशा इसकी सुन्दरता और आकर्शन को आगंतुकों के साथ साज़ा करने के लिए उत्सुक रहते हैं चाहे आप किसी स्थानिय मचवारे के साथ चैट कर रहे हों परिवार द्वारा संचालित रेस्तरा में भोजन का आनंद ले रहे हों या बस दिशा निर्देश मांग रहे हों आपकी मुलाकात उस दया और उदारता से होगी जो द्वीब छोड़ने के बाद भी आपके साथ अनुभाग नौ एंग्विला एडवेंचर को अपनाएं जैसे ही हमारा एंग्विलान साहसिक कार्य समाप्त होता है मैं आपको अन्वेशन की भावना को अपनाने और इस मनोरम द्वीब पर अपनी अविस्मरणिय यादें बनाने के लिए प्रोथ साहित करता हूं चाहे आप विश्राम, रोमांच या दोनों की तलाश में हों एंग्विला में हर यात्री के लिए कुछ न कुछ है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक यात्रा कारनामों के लिए बने रहें क्योंकि हम कैरिबियन और उसके बाहर छिपे हुए रतनों का पता लगा अनुभाग 10 का इंतजार कर रहे हैं अपने बैग पैक करें अपने टिकट बुक करें और एंग्विला के जादू का अनुभव करने के लिए तैयार हो जाईए